प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी जी के यशस्वी नेत्रित्व में पिछले साथ वर्षों में फ्यूचर रेडी इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान देश की प्रात्मिकता रहा है। भागीदार के रूप में भारत के एविएशन सेक्टर ने गत वर्षों में अभूत पूर्व प्रगती की है। देश में जहां 2014 में केवल 74 हवायड़े संचालित थे, वहीं विगत 7 वर्षों में 62 नए हवायड़े संचालित किये गए हैं। उडान योजना के अंतरगत आज देश के टीर 3 शहरों में रहने वाला सामानने जन भी हवाई यात्रा से देश विदेश से जुड़ गया है। भारस सरकार के इन अभूतपूर्व प्रयासों से उत्तर प्रदेश विशेश रूप से लाभानवित हुआ है। केंदर और राज्य सरकार, विश्टरिय सडक, रेल और हवाई संपर्क द्वारा बौध सरकिट के समगर विकास के लिए लगातार प्रयास कर रही है। भाद धर्मावलंबी और प्रयाटक सुगमता से कुशिनगर की यात्रा कर सकेंगे। जिन्हें पहले सीधी अंतराष्ट्रिय कनेक्टिविटी के अभाव में देश के विभिन अंतराष्ट्रिय एरपोर्ट से होकर कुशिनगर आना पड़ता था। कुशिनगर हवायडे के संचालन से कुशिनगर स्थित महापरी निर्वान मंदिर के साथ साथ इस शेत्र में बौध धर्म से जुड़े महतपून स्थलों जैसे सारनात, श्रावस्ती, संकीसा और लुंबनी जाना भी परयटकों के लिए आसान होगा। कुशिनगर हवायडे में अंतराष्ट्रिय संचालन के लिए 3600 वर्ग मीटर के नए टर्मिनल भवन का दिर्मान मातर पांच महीनों के रिकॉर्ड समय में किया गया है। इस टर्मिनल में एक समय में 300 यात्रियों के प्रबंधन की शमता है। इस हवायडे का रनवे Airbus 321 एबं Boeing 737 प्रकार के विमानों के परिचालन के लिए सक्षम है। कुशिनगर हवायडे के विकास से यहां के टूरिजम और हॉस्पिटैलिटी सेक्टर को तो बढ़ावा मिलेगा ही। साथ ही आसपास की जिलों की 2 करोड से अधिक आबादी को हवाई मार्क से दुनिया से जुड़ने का अवसर मिलेगा। इससे यहां निवेश बढ़ेगा और आर्थिक गतिविधियों में विर्द्धी होगी। रोजगार और कारुबार के अवसर पैदा होंगे तथा लोकल उतपादों का निर्यात संभव हो पाएगा। कुशी नगर हवायड़ा राष्ट्री राजमार्ग 28 से मातर 5 किलोमीटर एवं निकटतम रेलवे स्टेशन से 18 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मल्टी मोडल कनेक्टिबिटी से इस शेतर की दिकास को नई गती मिलेगी। आज का दिन एतिहासिक है जब कुशी नगर हंतराष्ट्री हवायड़े का उद्गाटन माननिय प्रधान मंतरी दरेंदर मोदी जी के कर कमलों से हो रहा है।